जय भारत। लास्ट वाली क्लास में हमने पढ़ लिया था मोनोटोनिक फंक्शन के रिलेटेड इनइक्वालिटीज़। अब इस वाली क्लास में हम लोग पढ़ लेते हैं कि जो कनक्यू डाउनवर्ड कनक्यू अपवर्ड वाले ग्राफ से रिलेटेड जो इनइक्वालिटीज़ बनते हैं उसके बारे में, ठीक है। तो कुछ पहले तो ये देख लो, ये समझ में आता है क्या? ओके, एक तो हम लोग पहले एक्स एक्सिस को इन्वॉल्व कर लेते हैं इसमें। ये हुआ तुम्हारा एक्स एक्सिस, ठीक है। और कोई भी एक कॉनक्यू डाउनवर्ड ग्राफ बना लेता हूँ मैं। चलो ये रहा हमारा कॉनक्यू डाउनवर्ड ग्राफ, ठीक है। अब इसमें क्या है कि मुझे दो पॉइंट को मैं कंसिडर कर रहा हूँ। ये पहला पॉइंट हो गया और इससे जो करस्पॉन्डिंग जो एक्स कोऑर्डिनेट होगा वो है हमारा अल्फ़ा, और यहाँ पे कहीं मैं दूसरा पॉइंट क्यू ले लेता हूँ, ये है पी मान लेता हूँ, और इसके क्यू के जो करस्पॉन्डिंग जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो कौन सा होगा, ये होगा समझो बीटा, ठीक है। तो आप देखो तो जो ये इक्वेशन जो है y equals to alpha F, F x है, ठीक है, ये जो कर्व का इक्वेशन है। अब अगर ये अगर अल्फ़ा है तुम्हारा तो पी के कोऑर्डिनेट निकल जाएँगे फिर आराम से। कैसे मिलेगा, ये, ये होगा अल्फ़ा और ये एफ ऑफ अल्फ़ा होगा, सही है। और क्यू के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, ये बीटा होगा और ये एफ ऑफ बीटा हो जाएगा, सही है। क्योंकि ये सीधा सीधा हम लोग कहाँ पे रखेंगे, कर्व के अंदर रख के उसका वाई कोऑर्डिनेट निकालेंगे, ठीक है। अब क्या करते हैं, अब इस पी क्यू लाइन को ज्वाइन कर दिया मैंने, ठीक है। और इस पी क्यू लाइन के ऊपर का कौन सा भी अभी मैं पॉइंट कंसिडर करूँगा, चलो ये पॉइंट कंसिडर कर लिया। ये पॉइंट कैसा है, पी पॉइंट से ये लैम्डा की दूरी पे है, ठीक है, या फिर म्यू के दूरी पे है। और ये इस पॉइंट से लेकर ये जो पॉइंट, ये जो मान लेते इसको आर बोल दूँ मैं, तो ये जो आर पॉइंट है ये जो क्यू पॉइंट से म्यू लैम्डा की दूरी पे, ऐसा मतलब म्यू एज ए लैम्डा को डिवाइड कर रहा है पी क्यू को, ये ऐसा मान के चलो, ठीक है। इसका मतलब अब यहाँ से अगर मुझे किसकी कोऑर्डिनेट निकाल देना है, आर के अगर कोऑर्डिनेट निकाल देना है, तो मैं आराम से निकाल सकता हूँ किसके हिसाब से, सेक्शन फार्मूला यूज़ करके, बराबर। ये तो स्ट्रेट लाइन है इसलिए तो मैं यहाँ पे आर के कोऑर्डिनेट्स निकाल लेता हूँ, ठीक है। तो आर के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, तो ये हो जाएगा लैम्डा इंटू होगा अल्फ़ा प्लस हो जाएगा म्यू इंटू हो जाएगा कितना, बीटा, म्यू इंटू होगा बीटा डिवाइडेड बाय लैम्डा प्लस होगा म्यू। मतलब तुम्हारा जो ये जो पॉइंट है आर, उसके करस्पॉन्डिंग जो तुम्हारा एक्स कोऑर्डिनेट होगा वो क्या होगा, ये होगा लैम्डा इंटू अल्फ़ा प्लस हो जाएगा mu into beta divided by होगा लैम्डा प्लस म्यू, सही है। और वाई कोऑर्डिनेट क्या होगा इसका, आर का, तो इसको इस साथ मल्टीप्लाई कर लिया, इसको इस साथ मल्टीप्लाई कर लिया, तो इसका मतलब लैम्डा इंटू होगा एफ ऑफ अल्फ़ा प्लस हो जाएगा म्यू टाइम्स हो जाएगा एफ ऑफ बीटा। ये शायद समझ में आ रहा होगा आप लोगों को। Direct direct section formula for internal division लगा दिया है, ठीक है। तो ये एक आपको आर के कोऑर्डिनेट निकल गए, ठीक है। तो आर के कोऑर्डिनेट हमको मालूम हो गए। अब ये जो आर से जो पास हो रही लाइन उसको अगर हम लोग एक एक्सटेंड कर लेते हैं तो ये कभी ना कभी इस कर्व को कट करेगी करेगी। अब इस पॉइंट को अगर तुमने टी बोल दिया तो टी के भी कोऑर्डिनेट्स तुमको मालूम हो जाएंगे। तो टी के कोऑर्डिनेट्स कैसे मिलेंगे, देखो टी पॉइंट कहाँ पे है, कर्व के ऊपर है, और टी का एक्स कोऑर्डिनेट तो यही रहेगा, कौन सा, lambda times of alpha plus mu times of beta divided by कितना होगा, लैम्डा प्लस हो जाएगा म्यू। ये तो होगा एक्स कोऑर्डिनेट। वाई कोऑर्डिनेट क्या होना चाहिए इस टी पॉइंट का, देखो ये पॉइंट कहाँ पे, इस कर्व के ऊपर आ गया अब, और इस कर्व का इक्वेशन तुमको मालूम है, बराबर। तो इसका मतलब इसका जो एक्स कोऑर्डिनेट है इस कर्व के अंदर रखेंगे तुमको मिलने वाला था इसका वाई कोऑर्डिनेट, और जो कितना आएगा एफ ऑफ आएगा लैम्डा इंटू होगा अल्फा प्लस हो जाएगा म्यू इंटू होगा बीटा और डिवाइड बाय होगा लैम्डा प्लस म्यू, सही है। ये होगा तुम्हारा ये टी पॉइंट कर्व के ऊपर का। अब देख लो, अब समझने वाली बात ये है कि देखो यहाँ पे जो लिखा गया है y का जो टी कोऑर्डिनेट है, y का जो टी का जो y कोऑर्डिनेट है, मतलब इसको हम लोग बोलते हैं वाई टी। ये क्या है, वाई टी पॉइंट के ऊपर जो y कोऑर्डिनेट आएगा और जो आर पॉइंट के ऊपर जो तुम्हारा क्या आ रहा है वाई कोऑर्डिनेट आ रहा है, कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है। देखो कनक्यू डाउनवर्ड ग्राफ है, इसका मतलब क्या होगा, ये वाई टी जो होगा वो ज़्यादा होगा why are से, ठीक है। और वही चीज़ अगर क्या होता, कॉन्क्यू अगर अपवर्ड होता, ग्राफ अगर तुम्हारा ऐसा होता तो देख लो यही सेटअप कैसा होता, ये तुम्हारा P है ना, ये तुम्हारा P है और ये तुम्हारा कहीं R होगा, ठीक है। जब इसको तुमने कनेक्ट कर दिया और यहाँ पे तुम्हारा बीच में कोई कौन सा पॉइंट आएगा, ये Q पॉइंट आएगा ना, ये आर पॉइंट यहाँ पे बीच में आएगा। और अगर मान लेते कितना ये लैम्डा या म्यू एस टू लैम्डा के अगर इसमें डिवाइड हो रहा है तो अब तुम्हारा जो ये जो करस्पॉन्डिंग जो वाई टी आएगा वो नीचे आएगा, मतलब इस वाले केस में वाई टी जो होगा वो नीचे होगा और why are जो होगा वो ऊपर होगा। ये किसके केस की बात चल रही है, कॉन्क्यू जब अपवर्ड होता है तब की बात चल रही है, लेकिन डाउनलोड होने की वजह से ये हमेशा ही यही सेटिस्फाइड होगा, सही है। बस फिर आप तुमको वाई टी के वाई टी भी मालूम है, वाई टी कौन सा है तुम्हारा ये बराबर, और why are कौन सा है ये, तो ये रख दो इसके अंदर। तो यहाँ पे आएगा एफ ऑफ कितना, lambda times of alpha plus mu times of beta divided by होगा लैम्डा प्लस म्यू, ठीक है। और इसका आंसर कितना आना चाहिए, ये होगा लैम्डा टाइम्स हो जाएगा एफ ऑफ अल्फा प्लस होगा mu times of f of beta और डिवाइड बाय कितना आएगा, लैम्डा प्लस हो जाएगा म्यू, ये बन जाएगा तुम्हारा, सही है, ये बन जाएगा। और अगर अपवर्ड होता है तो बस ये साइन उल्टा हो जाएगा, एफ ऑफ कितना आएगा, लैम्डा अल्फा प्लस हो जाएगा म्यू टाइम्स ऑफ बीटा और डिवाइड बाय होगा लैम्डा प्लस म्यू, इसका वैल्यू कम होगा और यहाँ पे लैम्डा टाइम्स हो जाएगा f of alpha plus mu times हो जाएगा f of beta divide by होगा लैम्डा प्लस म्यू, बस ये होगा।
ठीक है, ओके। इन पर्टिकुलर अगर हम जाते हैं middle form, mid, mid point के लिए, तो मिड पॉइंट के लिए क्या होना चाहिए, देखो मिड पॉइंट के लिए क्या होगा कि y का मतलब लैम्डा और जो म्यू है वो अगर दोनों इक्वल होते हैं, इसका मतलब क्या होगा कि जो पॉइंट हमने आर ले लिया था वो मिडल पॉइंट होना चाहिए, मतलब ये वाला और ये वाला डिस्टेंस सेम होगा, ठीक है। इसका मतलब ये फॉर्मूले में क्या चेंज हो जाएगा, इस फॉर्मूले में चेंज हो जाएगा alpha plus beta divided by two, और ये हो जाएगा एफ ऑफ अल्फा प्लस होगा f of beta divided by होगा टू, क्योंकि इसको जब हम लोग म्यू के बदले जब लैम्डा रखेंगे ना तो लैम्डा तो कॉमन आएगा, तो लैम्डा प्लस लैम्डा तो टू लैम्डा, तो लैम्डा लैम्डा कैंसिल हो जाएगा, सेम इधर भी वही होगा, सही है। तो ऐसे तुम क्या कर सकते हो कि ये इसमें भी इनइक्वालिटीज प्रूफ कर सकते हो, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस कर लेंगे तो, तो आपको थोड़ा बहुत अंदाज़ा आ जाएगा, ठीक है। देखो यहाँ पे लिखा है अल्फ़ा प्लस बीटा कितना है, पाई बाय थ्री है, और अल्फ़ा बीटा कितना है, जीरो कॉमा पाई के बीच में है, मतलब alpha beta, alpha plus beta pi by three है और अल्फ़ा बीटा जीरो से पाई के बीच में है, तो sine alpha plus sine beta का वैल्यू लेस देन और इक्वल्स टू वन आता है, ये प्रूफ करना है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे अगर साइन अल्फ़ा अगर यूज़ किया है तो ये बात चल रही है साइन एक्स की ग्राफ की, तो साइन एक्स की ग्राफ ही, लेकिन कहाँ से कहाँ तक, जीरो से लेकर पाई के बीच में ही, और जीरो से लेकर पाई के बीच में तो ग्राफ जो होता है वो इस टाइप का होता है, मतलब कॉनक्यू डाउनलोड होगा, बस ये बात समझ में आना चाहिए आपको, ठीक है। मतलब तुम्हारा अल्फ़ा कहीं अगर यहाँ पे है और बीटा अगर कहीं यहाँ पे है, ठीक है, तो जब इसको जब तुमने ज्वाइन कर लिया, इन दोनों को जब ज्वाइन कर लिया, तो इसका मतलब क्या होगा, इसका जो मिड पॉइंट होगा, इन दोनों का जो मिड पॉइंट आएगा वो कितना आएगा, इसका करस्पॉन्डिंग कोऑर्डिनेट वो होगा alpha plus beta divided by two, बराबर। और इसके करस्पॉन्डिंग ये वाला पॉइंट कौन सा होगा, ये होगा alpha plus beta divided by two comma f of होगा alpha plus beta divided by two, क्योंकि ये कर्व के ऊपर है तो उसके हिसाब से इसके कोऑर्डिनेट निकलेंगे। और यहाँ से क्या मिलेगा, यहाँ पे क्या मिलेगा देखो, मतलब चलो इसको नाम ही देते हैं ना, ये अगर P है, ये Q है, ये R है और ये T है, तो ये कर्व का इक्वेशन क्या था, y इक्वल्स टू था साइन साइन एक्स, बराबर ना। तो इसको sine of alpha plus beta divide by two लिखो तो चल जाता, ठीक है। तो देखो फिर अब सबसे पहले टी के कोऑर्डिनेट्स बना लेते हैं हम लोग। टी के कोऑर्डिनेट्स क्या बन गए, एक्स कोऑर्डिनेट तो है alpha plus beta divided by two, y coordinate कितना होगा, f of alpha plus beta divide by two, मतलब कितना होगा ये साइन, क्योंकि फंक्शन जो है एफ क्या है इसमें साइन है, तो alpha plus beta divide by two ऐसा बन गया ये, ठीक है। और जब तुमको अगर आर के कोऑर्डिनेट्स निकालना है तो देखो आर के कोऑर्डिनेट्स के लिए तो एक्स जो होगा वो यही होगा, alpha plus beta divide by two होगा, क्योंकि यही वर्टिकल लाइन है, एक्स कोऑर्डिनेट वर्टिकल लाइन पे कांस्टेंट होगा। लेकिन वाई कोऑर्डिनेट जो होगा इसमें साइन अल्फा प्लस हो जाएगा साइन बीटा और डिवाइडेड बाई कितना आ जाएगा टू, ये हो जाएगा तुम्हारा, सही है। और अगर कर्व कैसा है, साइन एक्स कैसा है, ये कॉनकेव, कॉनकेव डाउनवर्ड है, बराबर किसके बीच में, जीरो से लेकर पाई के बीच में। तो इसका मतलब ये होगा कॉनकेव डाउनवर्ड में क्या होगा कि y के, y t के ऊपर जो है और y जो r के ऊपर है कौन बड़ा होगा, y जो t पे आएगा वो बड़ा होगा y r से, सही है। तो y t कितना है इसके अंदर, ये है sine alpha plus beta divided by two, ये होगा तुम्हारा y t, और ये ज़्यादा होना चाहिए किससे, ये होगा साइन अल्फा प्लस होगा sine beta divide by two से, ऐसे, सही है। तो जो अल्फ़ा प्लस बीटा है कितना होगा, अल्फ़ा प्लस बीटा ये होना चाहिए पाई बाई थ्री दिया है ना उसमें, तो ये रख दिया तुमने यहाँ पे, तो क्या बन जाएगा ये, ये बन जाएगा साइन पाई बाई सिक्स, ये होगा ग्रेटर साइन अल्फ़ा प्लस होगा साइन बीटा डिवाइड बाय होगा टू, तो ये कितना हो गया वन बाई टू, सही है। तो अब इसको आगे सिंप्लीफाई कर दो, कितना हो गया ये वन बाई टू ग्रेटर हो जाएगा साइन अल्फ़ा प्लस होगा साइन बीटा और ये डिवाइड बाई टू, तो ये टू और टू कैंसिल होने के बाद जो बचेगा साइन अल्फ़ा बचेगा प्लस होगा साइन बीटा और ये होगा लेस देन और इक्वल टू, और यही प्रूफ करना था तुमको, ठीक है। तो ऐसे कॉन्केविटी को यूज़ करके तुम इनइक्वालिटी को भी प्रूफ कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे prove that the that for any two numbers x one and x two, ये कुछ ऐसा होए। तो इसमें जो देख के आपको पता चल रहा होगा कि जो फंक्शन इसमें यूज़ किया होगा ई रेस टू एक्स का, सही है। तो ये रहा तुम्हारा एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, और उसके अंदर हम लोग ने ओके, तो ये रहा तुम्हारा y equals to e raise to x का ग्राफ। ओके, इसके अंदर क्या है, इसके अंदर ये दोनों दो पॉइंट ले लिया पी और क्यू, और पी के करस्पॉन्डिंग पॉइंट, पॉइंट ले लिया तुमने एक्स वन, और क्यू के करस्पॉन्डिंग पॉइंट ले लिया एक्स टू। अब पी क्यू को ज्वाइन कर लेते हैं, तो पी क्यू को ज्वाइन कर लिया, तो इसे स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर लिया, ठीक है। और इस स्ट्रेट लाइन के ऊपर एक पॉइंट ले लिया तुमने आर, और ये आर पॉइंट कैसा है, पी क्यू को टू एस टू वन में डिवाइड कर रहा है, ठीक है। टू एस टू वन में चाहिए क्या, नहीं, इसको चाहिए वन एस टू टू में। क्यों मैं ऐसा क्यों लिख रहा हूँ आपको पता चल जाएगा अभी। ये चाहिए वन एस टू टू, ये थोड़ा इधर का डिस्टेंस ज़्यादा हो गया, तुम समझ लो कि ये डिस्टेंस कम है और डिस्टेंस ज़्यादा है, या फिर आर की जो पोजीशन है कहीं यहाँ पे हो सकती है, ठीक है ना। तो मतलब ये वन एस टू टू में डिवाइड कर रहा है। ऐसा क्यों करना है तुमको, क्योंकि टू इंटू एक्स वन दिख रहा है, मतलब एक्स वन के साथ टू मल्टीपल में आना चाहिए इसलिए। तो पी के कोऑर्डिनेट्स बोल दो कितना आएगा, ये आ जाएगा एक्स वन कॉमा हो जाएगा ई रेस टू होगा एक्स वन, और क्यू के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, ये होगा एक्स टू, ई का पावर हो जाएगा एक्स टू, सही है। और आर के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, ये हो जाएगा टू टाइम्स हो जाएगा एक्स वन प्लस हो जाएगा एक्स टू और डिवाइड बाई कितना आएगा वन प्लस टू मतलब होगा थ्री। और वाई कोऑर्डिनेट कितना आएगा, ये होगा टू टाइम्स हो जाएगा ई रेस टू हो जाएगा एक्स वन प्लस हो जाएगा ई रेस टू हो जाएगा एक्स टू डिवाइड बाय आएगा टू प्लस वन मतलब थ्री, ऐसे। अब बारी आती है आर से वर्टिकल लाइन ड्रॉ करने की, ठीक है। तो इसका मतलब ये जो पॉइंट है जहाँ पे ये वर्टिकल लाइन कर्व को कट कर रही है, ये तुम्हारा टी पॉइंट है, सही है। तो टी के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे बोलो, टी के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, टी जो है कर्व के ऊपर है और ये वर्टिकल लाइन है, वर्टिकल लाइन के ऊपर जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो कांस्टेंट ही रहता है हमेशा। तो two times of x one plus x two comma हो जाएगा थ्री, डिवाइड बाय हो जाएगा थ्री, ये होगा तुम्हारा टी का एक्स कोऑर्डिनेट। वाई कोऑर्डिनेट कितना आएगा, टू टाइम्स हो जाएगा ई का पावर हो जाएगा एक्स वन प्लस हो जाएगा ई का पावर हो जाएगा एक्स टू डिवाइडेड बाय होगा थ्री, सही है। ये होगा तुम्हारा टी के कोऑर्डिनेट्स। अब आर के कोऑर्डिनेट देख लो, आर के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, आर के कोऑर्डिनेट तो निकाल ही दिया है वैसे हमने, टू टाइम्स हो जाएगा एक्स वन प्लस हो जाएगा एक्स टू डिवाइड बाय होगा थ्री, और यहाँ पे कितना आएगा, टू टाइम्स हो जाएगा ई रेस टू हो जाएगा, टू टाइम्स हो जाएगा ई रेस टू हो जाएगा। अच्छा ये कुछ गड़बड़ किया क्या लग रहा है हम, देखो ये जो टी के कोऑर्डिनेट्स होंगे, टी के कोऑर्डिनेट्स कैसे होंगे, ये जो टी के कोऑर्डिनेट्स है तुमको क्या करना पड़ेगा, जो भी इस, इस पॉइंट का जो एक्स कोऑर्डिनेट है तुमको ई के पावर में रखना पड़ेगा। मतलब यहाँ पे आ जाएगा ई का पावर कितना होना चाहिए, टू टाइम्स हो जाएगा एक्स वन प्लस हो जाएगा एक्स टू डिवाइड बाय होगा कितना थ्री। मैं क्या बोल रहा हूँ समझ में आ रहा है आप लोगों को? अगर समझ मान लेते हैं एक्स कोऑर्डिनेट, इसका जो एक्स टी का जो एक्स कोऑर्डिनेट कितना है एक्स थ्री है, तो ये वाई कोऑर्डिनेट कितना हो जाएगा, बस ये कर्व के ऊपर पॉइंट है तो क्या करोगे तुम, जो एक्स थ्री है इस कर्व के ऊपर रख दोगे, इस कर्व के अंदर रखोगे तो वाई कोऑर्डिनेट निकल जाएगा ना आराम से तुम्हारा। तो वही हुआ यहाँ पे, तुमको टी का एक्स कोऑर्डिनेट मालूम था तो वाई कोऑर्डिनेट कैसे निकलेगा, तो ये जो भी एक्स कोऑर्डिनेट है ई के पावर में चला जाएगा तो ये वाई कोऑर्डिनेट होगा तुम्हारा, ठीक है। तो ये तो कॉपी कर लो फिर अब इसमें टू टाइम्स हो जाएगा e e raise to x one plus जाएगा ई का पावर हो जाएगा एक्स टू और डिवाइडेड बाई कितना जाएगा टू, सही है। तो अब देखो ये, अब ये वाला जो तुम्हारा ई का पावर है और ये वाला जो तुम्हारा ये क्या है वाई का वाई का कोऑर्डिनेट है, बराबर। तो इस ग्राफ में ये कनक्यू अपवर्ड होने के वजह से जो तुम्हारा स्ट्रेट लाइन है क्वाड जो है इस कर्व के ऊपर आ जाएगी। इसका मतलब y जो आएगा r के ऊपर वो ज़्यादा होना चाहिए y जो है t के ऊपर से, ठीक है। तो y का r कितना है, y r कितना है, टू टाइम्स हो जाएगा e का पावर एक्स वन प्लस हो जाएगा e का पावर हो जाएगा एक्स टू डिवाइडेड बाय होगा टू, डिवाइड बाय टू नहीं थ्री, और ग्रेटर देन हो जाएगा कितना वाई टी का एक्स कोऑर्डिनेट कितना होगा, वाई कोऑर्डिनेट ये ई का पावर हो जाएगा टू टाइम्स हो जाएगा एक्स वन प्लस हो जाएगा एक्स टू और डिवाइड बाय होगा थ्री।
बस ये वाला तुम्हारा आंसर आ गया, ठीक है। तो यही प्रूफ करने के लिए बोला था तुमको, ठीक है। इसका जो आंसर है इससे ज़्यादा आएगा, तो तुमको ये डिसाइड करना पड़ेगा ये नंबर को देख के कि कितना तुमको इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। Zero less than x one, x one less than x two, x two less than x three है और लेस देन है पाई। तो sine x one plus x two plus x three divided by three, ये जो वैल्यू है sine x one plus sine x two plus sine x three divide by three से ज़्यादा आएगी, ये हमको बताना है। देखो ये जो अंदर लिखा है ना x one plus x two plus x three divide by three, ये आएगा कहाँ से वो पहले सोचो। ये है अगर x one plus y, x one y one, x two y two, x three y three, अगर ये ऐसे पॉइंट दिया जाता है तो x one plus x two plus x three divide by three जो होता है ये सेंट्रोइड होता है उस तीनों पॉइंट्स का, ठीक है। तो हम लोग कहीं ना कहीं सेंट्रोइड को दिमाग में रख के हम लोग आगे बढ़ेंगे या फिर आगे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये सेंट्रोइड से ही बनेगा ये पॉइंट, ठीक है। तो पहले तो ये रफ स्केच बना लो साइन एक्स का। क्यों साइन एक्स का बना रहा हूँ मैं? क्योंकि इसमें साइन एक्स ही इन्वॉल्व है। देखो साइन एक्स ही सब में इन्वॉल्व है, तो ये होगा तुम्हारा जीरो और ये हुआ तुम्हारा पाई। चलो मान लेते तुम्हारा ये एक जो पॉइंट है इसके करस्पॉन्डिंग एक्स वन यहाँ पे है तुम्हारा, और दूसरा जो पॉइंट है एक्स टू, ये जो है तुम्हारा यहाँ इसके करस्पॉन्डिंग कौन सा आएगा, एक्स टू आएगा ना, तो ये है तुम्हारा एक्स टू, और यहाँ पे कहीं मान लेते हैं एक्स थ्री है, ठीक है, ये है तुम्हारा एक्स थ्री। अब तुमको चाहिए क्या, x one plus x two plus x three by three चाहिए। इसका मतलब तुमको पहले ये ट्रायंगल कंप्लीट करना पड़ेगा, ये ट्रायंगल कंप्लीट कर दो, ठीक है, ये ट्रायंगल हो गया, इसको नाम देना चाहते हो तो दे दो, ये होगा, ये होगा बी और ये होगा सी। तो ट्रायंगल ए बी सी तुम्हारे पास अवेलेबल है, ठीक है। अब इस ट्रायंगल का जो सेंट्रोइड आएगा कहाँ पे आएगा बोलो सर, ट्रायंगल के अंदर ही आएगा कहीं ना कहीं। यहाँ पे मान लेते हैं कि यहाँ पे तुम्हारा क्या है कि ट्रायंगल का सेंट्रोइड है, इसको तो तुम जी से डिनोट करोगे, और जी के जो कोऑर्डिनेट्स होंगे बोलो कितने आ जाएंगे, एक्स कोऑर्डिनेट तो आ जाएगा तीनों कोऑर्डिनेट का एडिशन डिवाइडेड बाय थ्री, और वाई कोऑर्डिनेट कितना आएगा, f of x one plus होगा f of x two plus हो जाएगा एफ ऑफ एक्स थ्री, और टोटल डिवाइड बाय होगा थ्री, ठीक है। यहाँ पे नोटिस करने वाली बात है कि एफ एक्स जो है तुम्हारा साइन एक्स है, तो साइन एक्स वन मतलब ऐसा लिखो या फिर ऐसा लिख दो तुम, sine x one sine x two और यहाँ पे साइन एक्स थ्री, दोनों भी चल जाता, ठीक है। तो ये तो हो गए जी के कोऑर्डिनेट्स। अब जी के कोऑर्डिनेट्स तो ये हो गए, लेकिन अब जी से पास होने वाली एक लाइन खींच लेते हैं, ये वाली लाइन। तो ये जो पॉइंट है तुम्हारा कहाँ पे पॉइंट मिल रहा है, ये एक्स एक्सिस के ऊपर। तो अगर इसको हमने क्या बोल दिया कि इसको अगर डी नाम दे देते हैं तो डी के कोऑर्डिनेट्स बोलो पहले कितना आ जाएंगे, डी के कोऑर्डिनेट्स कैसे आएंगे, देखो इसका एक्स कोऑर्डिनेट मालूम है तुमको जी का कितना है, ये है, तो ये रख देंगे इस इक्वेशन में, तो कितना आएगा ये एक्स वन प्लस हो जाएगा एक्स टू प्लस हो जाएगा x three divide by three, ये क्या होगा तुम्हारा डी, डी का एक्स कोऑर्डिनेट, बराबर ना। और यहाँ पे एफ ऑफ कितना होगा, अब ये जो x one x two x three divide by three है ना, वो कर्व के अंदर रख दो तो ये होगा एक्स वन प्लस होगा एक्स टू प्लस हो जाएगा एक्स थ्री डिवाइड बाय होगा थ्री, ऐसे, सही है। अब, अब क्या करो, अब देख लेते हैं यहीं पे रिलेशन, अगर ये कॉन्केव डाउनवर्ड होता है तो वाई टी पे जो वैल्यू आएगी वो वाई जी से ज़्यादा रहेगी, ठीक है। तो वाई टी पे जो वैल्यू आने वाली है वाई जी से ये ज़्यादा रहने वाली है। तो वाई टी कौन सा है तुम्हारा, ये वाला, और वाई जी कौन सा है, ये वाला, और वाई टी ही ये है। तो कितना हो रहा है ये, f of x one plus होगा एक्स टू प्लस होगा एक्स थ्री डिवाइडेड बाय होगा थ्री ग्रेटर देन और इक्वल्स टू, क्योंकि ये ऊपर आएगा और जी जो है सेंट्रोइड जो है वो नीचे आएगा। F of x one plus हो जाएगा f of x two f of x three और टोटल डिवाइड बाय कितना आ जाएगा थ्री, सही है। ओके, यहाँ पे एफ एक्स जो है ना, एफ एक्स जो है तुम्हारा साइन एक्स, ये मान के चलो तुम ना, मान, मान के क्या है इसमें तो साइन एक्स यूज़ करना है ना हमको, देखो साइन एक्स के बीच में टर्म है इसलिए। ओके, तो अब क्या होगा, ऐसा दे दिया तुमको अभी, तो चलो लिख लेते पहले। साइन ऑफ कितना हो जाएगा ये एक्स वन प्लस हो जाएगा एक्स टू प्लस हो जाएगा x three divide by three greater than हो जाएगा sine of x one plus sine of x two plus sine of x three divided by three, बस ये होगा, ठीक है। अब एक्स वन प्लस, ओके, तो ये समझ में आ रही बात तो आपको, ठीक है। तो अब ये हो गया प्रूफ तुम्हारा, ठीक है, कि sine of x one plus x two plus x three divide by three का जो वैल्यू है ये ज़्यादा होना चाहिए किससे, sine of x one plus sine of x two plus sine of x three divide by three से। ये तो हो गया ये पहला वाला प्रूफ। अब दूसरा तुम्हारा क्या है कि sine alpha sine A plus sine B plus sine C जो है वो three root three by two की ये मैक्सिमम वैल्यू है, ये बताना है, और ए बी सी क्या है, ट्रायंगल के एंगल है, ठीक है। तो x one x two x three के बदले अब तुमको ए बी सी दे दिया है ऐसा ना, बस यही तो डिफरेंस है। तो लिख दो फिर यहाँ पे साइन, यहाँ पे एक्स वन के बदले ये, एक्स टू के बदले बी, फिर सी, और यहाँ पे होगा डिवाइड बाय थ्री, ये होगा ग्रेटर देन, यहाँ पे आएगा sine A plus sine B और होगा साइन सी, और टोटल डिवाइड बाय कितना थ्री होगा। अब कोई भी ट्रायंगल में ये जो इंटरनल एंगल होते हैं उनका जो एडिशन होता है कितना आता है, पाई होता है। तो ये तो है तुम्हारा पाई, बराबर, ये तो हो गया पाई, मतलब कितना हो गया पाई बाई थ्री हो गया। पाई बाई थ्री की वैल्यू कितना होती है, रूट थ्री बाई टू होती है। साइन पाई बाई थ्री कितना होता है, रूट थ्री बाई टू, तो यहाँ पे कितना आ गया sine A plus sine B plus हो जाएगा साइन सी, बराबर डिवाइड बाई होगा थ्री। तो यहाँ से तुमको मिल जाएगा sine A plus sine B plus sine C, और इसका आंसर कितना आ जाएगा, लेस देन आ जाएगा three root three by two से कम। मतलब sine A plus sine B plus sine C कितना है कि three root three divide by two से कम है। तो अगर इसका मैक्सिमम वैल्यू चाहिए तो कितना आएगा, ये बस three root three by two के बराबर आएगा, ठीक है ना, क्योंकि इससे तो कम ही आएगा, तो मैक्सिमम तो यही होने वाला है। तो बस यही बताना था तुमको। ओके, तो ये था। ऐसे तुम लोग अब कितने भी इनइक्वालिटीज प्रूफ कर सकते हो, बराबर, कॉन्केविटी को चेक करके, ठीक है। यहाँ पे हमने कॉन्केविटी को चेक नहीं किया क्योंकि हमको बेसिक ग्राफ मालूम ही थे। अगर नहीं मालूम होता तो हम क्या करते कि साइन एक्स इसका जो बेसिक ग्राफ है इसका सेकंड डेरिवेटिव निकाल के देख लेते हैं, मतलब लेस देन जीरो या ग्रेटर देन जीरो। अगर सेकंड डेरिवेटिव ग्रेटर देन जीरो होती तो कनकेव अपवर्ड होगा और लेस देन जीरो होगा तो कनकेव डाउन होगा। फिर बाद में ये वाला यूज़ करना है तुमको, ऐसे दो पॉइंट लेना है जो भी रिक्वायरमेंट चाहिए उसके हिसाब से। फिर बाद में चेक करना है कि अगर अपवर्ड होगा तो जो डी पॉइंट मतलब जो पॉइंट आएगा कर्व के ऊपर वो नीचे आएगा, और जो कर्व टेंजेंट लाइन के ऊपर क्वाड के ऊपर का जो पॉइंट ऊपर आएगा, और डाउनवर्ड में कर्व के ऊपर का पॉइंट, कर्व के ऊपर का पॉइंट ऊपर आएगा और स्ट्रेट लाइन के ऊपर जो पॉइंट है वो नीचे आएगा। बस ये दो ही आ, मतलब तरीके बन सकते हैं इसमें। ओके, मिलते हैं अगली क्लास में। जय भारत।